Hlo friends, आज हम बात करने वाले हैं आपके ग्रामर के, हिंदी ग्रामर के बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में। तो टॉपिक है आपका रूपक अलंकार। टॉपिक आपका क्या है? रूपक अलंकार। इससे पहले वाले वीडियोस में हमने अनुप्रास अलंकार, यमक अलंकार और श्लेष अलंकार आपको पढ़ाए हुए हैं। अगर आपने उन वीडियोस को अभी तक नहीं देखा तो प्लीज़ जाके प्लेलिस्ट में जाके वीडियोस चेक कर लीजिए, जिसकी से आपके एग्जाम में टीचर एक नंबर काटने की भी गुंजाइश छोड़ दे। ठीक, तो बात करें रूपक अलंकार की, तो आपने जैसा थंबनेल में देखा कि हमने थंबनेल लिखा हुआ है कि गद्य और पद्य दोनों टाइप से हैं। तो इसमें हम क्या करेंगे, पहले पद्य टाइप एक दोहे के रूप में डेफिनेशन बताएंगे, फिर उसी दोहे को हम अच्छे से समझते हुए गद्य वाली उसकी डेफिनेशन देंगे, फिर एग्जाम्पल, फिर उसका स्पष्टीकरण। तो आपको पूरा वीडियो लास्ट तक देखना है, जिससे कि आपका टीचर एक भी नंबर काट ना सके। तो बिना टाइम वेस्ट किए क्या करते हैं, आपकी आपकी डेफिनेशन स्टार्ट करते हैं। तो ये देखिए, बहुत ही मजेदार डेफिनेशन पद्य वाली एक दोहे के रूप में। जहां कहीं उपमेय में, मतलब जहां कहीं उपमेय होगा, उपमेय में, जहां कहीं उपमेय में हो संभावित उपमान, जहां पर उपमेय में उपमान की क्या होती है, संभावना, तब रूपक अलंकार है। जहां कहीं उपमेय में उपमान की संभावना हो वहां पर रूपक अलंकार है। और समता मतलब एक ही समान रूप से हो वहां पे समता है पहचान। जहां कहीं उपमेय में हो संभावित उपमान तब रूपक अलंकार है, समता है पहचान। समता पहचान है किसकी, रूपक अलंकार की। तो चलिए इसी दोहे को हम समझते हैं इसकी गद्य वाली डेफिनेशन में। ये बात हुई पद्य वाली डेफिनेशन की, तो चलिए गद्य वाली डेफिनेशन देखते हैं। जहां पर उपमेय में, कहां पर, जहां पर उपमेय में उपमान का भेद रहित आरोप छुपा होता है वहां पर क्या होता है, आपका रूपक अलंकार होता है। जहां पर उपमेय में उपमान का भेद रहित आरोप छुपा होता है वहां पर आपका रूपक अलंकार होता है। तो बात करें इसके एग्जाम्पल की कि इसका एग्जाम्पल क्या है। इसका एग्जाम्पल है चरण कमल बंदो हरि राई, मतलब कि चरण में कमल का चरण उपमेय में कमल उपमान का भेद रहित आरोप छुपा है। चरण कमल बंदो हरि राई, हरि के चरणों में कमल वंदना की गई, ऐसा ही टाइप कुछ है। तो इसका स्पष्टीकरण देखते हैं। तो बात करें इसके स्पष्टीकरण की, तो इसका स्पष्टीकरण यहाँ पर चरण उपमेय में कमल उपमान का, चरण जो है आपका उपमेय है, कमल आपका उपमान है, चरण उपमेय में कमल उपमान का भेद रहित आरोप छुपा है, अतः यहाँ पर क्या होगा, रूपक अलंकार होगा। ठीक, यहाँ पर चरण जो है आपका उपमेय है, कमल उपमान है, चरण उपमेय में कमल उपमान का भेद रहित आरोप छुपा है, इसलिए यहाँ पर क्या है, रूपक अलंकार है। तो आ, पहले ये समझिए कि आपको शॉर्ट वे में नहीं लिखना कि इतनी सी डेफिनेशन लिख दिया, एग्जाम्पल लिख दिया, हो गया। आप लॉन्ग टाइप मतलब पूरा करिए, एक ये वाली डेफिनेशन मतलब जो पद्य वाली है, गद्य वाली, और इसका एग्जाम्पल और स्पष्टीकरण। अगर आप ये पूरा देंगे तो देखिए एग्जाम कैसे होता है, एग्जाम होता है आपका कि कई सारे बच्चे होते हैं, पूरा क्लास भरा होता है, तो सब एक जैसी डेफिनेशन लिखेंगे तो एग्जामिनर भी बोर हो जाएगा, तो वो उतने अच्छे नंबर नहीं देगा। बट जहाँ पर कुछ अलग देखने को मिलता है तो एग्जामिनर पूरे नंबर देने में चूकता नहीं है, इसलिए आपको अच्छा इंप्रेशन देना है उसके सामने, ठीक। तो पूरा देखिए वीडियो और पूरा इसको पूरा अच्छे से तैयार कीजिए और पूरा एग्जाम्पल करिए, ठीक। तो I hope आपको रूपक अलंकार समझ में आया। समझ में आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं इसके नेक्स्ट टॉपिक पे। Thank you for watching this video.